हेलोब फ्रेंट्स आज मैं इस मूवी का रिवू करने वाला हूँ इसका नमे लूसी तो चलि रिवू शुरू करते है इस मूवी को डारेट किया है लक बेसॉन ने और इसको लिखा भी है लक बेसॉन ने बात करे कास्ट की बार में तो कस्ट में सकालेट जोंसन एस लूसी नॉर्मेन, चॉयमिन शीक एक मिस्टर जैंग, आमर वैकेट एस पीट देल रियो, जूलियन रीन टार्ट एस दा लाइमे, पिलव अब्जेक एक रिचार्ट, लियो लिप्टॉन एस कारोलीन, निकुलास फंग्देद एस जी, तो मैं जब यह मुवी देखने बैठा था, मेर हाइप काफी अच्छा था, क्योंकि मैंने बहुत सारे रिवूज देखा था इसका जहां पर इस मुवी को, लिटरली मास्टर बिस बोला गया था, लिटरली बहुत ही ग्राउंड ब्रेकिंग बोला गया था, लेकिन मैं सचको तो मुझे यह फिल्म ऐसा कुछ लगा ही नही मैं बात करता हूँ इसका प्लोट के बारे में, प्लोट जैसे पहला 5-10 मिन्ट मूवी का शुरू होता है, पहला 10-15 मिन्ट बहुत ही इंट्रेस्टिंग होता है और इतना अच्छा पहला 10-15 मिन्ट को एग्जेकूट किया गया है, चॉयमिन शिक का एंजरी होता है, जैसे स इस फिल्म को देखने को नहीं मिला, पहले में बात करता हूँ इसका प्लोट के बारे में, प्लोट मतलब ठीक ठाक था, आइडिया जो है ठीक ठाक था, लेकिन एग्जेकूशन में, स्क्रीन पे में मुझे लगा कही जगा थोड़ा बहुत उल्टा सिधा हो गया है, कुछ- और एक चीज़ अच्छा लहीं लगा कि कुछ-कुछ जगा में, कुछ-कुछ जगा में, कट-अफ करके आगले से इन दिखा ही दे रहा है, मतलब उस ताइम स्काले जो सीन था, वहां से रिकोड कैसे हुआ, वह आपका पता नहीं चलता है, जो कि मुझे एकदम बुड़ा लगा, स्क्रीन पर बोलिए बहुत ही फास्ट है, मतलब एक घंडा 30 मीट का सिनेमा है, तो आप समझ सकते हो कितना छोटा और कितना फास्ट फिल्म है, और बहुत ही फास्ट फिल्म है, मतलब क्या चार डवालम्मेंट उतना आची तरीके से किया ही नहीं गया है, बहुत ही बात करें, पॉजिटिव पन करें मैं तो एक्टिंग, सबके एक्टिंग कमाल का है, स्कालेट जॉनसन और मॉर्गन फ्रीमन चॉयमिन सी, यह तीनों किस बीट का एक्टर है आपको तो पता हिए, खास करके चॉयमिन सीन और मॉर्गन फ्रीमन, यह दोनों तो मतलब फार ही वैसे मॉर्गन फ्रीमन के उतना स्क्रीन टाइम नहीं है, बहुत ही कम है, यह मैं बोल सकता हूँ, पूरा फिल्म में 20-30 मिट तक का है, लेकिन स्कालेट जॉनसन और चॉयमिन सीक का स्क्रीन टाइम काफी जयदा है, और दोनों ने पूरा फार दिया है, खास करके स्कालेट फाइट सीन से या फिर वी एफेक्स से, वी एफेक्स कराम बोलना चाहूँगा, वी एफेक्स उतना इंप्रेसिव नहीं है, शायद यह बाज़ेट की वज़ा से, या फिर मतलब ग्रीन स्कीन ऐसा मतलब मैं समझ आज़ यह इए ग्रीन स्कीन का यूज है, लेकिन जी शायद यह फिल्म और भी अच्छा हो सकता था अगर डार्यक्टर अच्छा हो सकता था एक चीज़ वही उच्छा था राइटिंग और भी अच्छा था स्क्रिंपर और भी अच्छा होता चैक्टर और भी स्टॉंग होता तो और और यह एक ठीक्ठा मुवी है मैं एक चीज़ सोचा था कि जो action films में होता है camera लेकर बहुत ही camera shots जैसे capture के जाता है या फिर cinematography या फिर camera work बहुत ही impressive और unique होता है लेकिन यहां पर वो कुछ भी मुझे देखने को नहीं मिला मतलब camera box action scenes में मैंने सोचा था थोड़ा बहुत unique होगा थोड़ा बहुत कुछ हटके होगा लेकिन वही same to same action scenes में camera shots camera work किया गया है जो कि मुझे उतना पसंद नहीं है average बुलूंगा में तो अगर आपको यह video अच्छा लगा तो वीडियो को like करना शाय करना और अगर आप यह film देखा था film कैसा लगा आप comment box में आई जरूर बताए कि यह film आपको कैसा लगा तो तो के लिए goodbye टेकर मिलता डूए लेक